यूपी की राधधानी लखनव में एक बार फिर पुलिस और बदमाशों की बीच मुद्भेड हुई जानकारी के मुताबिक बीते बुधवार को इताउजा थाना छेतर के उसरना चौराहे पर गल्ला व्यापारी से लूट की बार दात हुई थी जिसके बाद गल्ला व्यापारी द्वारा विरोध की जुआने पर बदमाशों ने कई राउंद फाइरिंग कर दी थी इस हमले में गल्ला व्यापारी बाल बाल बच गए थे इसी के बाद लखनव पुलिस ने दिन दाहाडे फायरिंग कर पैसो की लूट करने वाले बदमाशों को मुखबीर और सर्विलिन्स की मदद से पतालता लिया मुदभेड में दो बदमाश को गिरखतार किया गया है वहीं पकड़ेगा या रोपियों के पास से गाड़ी और हध्यार भी परामत हुए है देखिया अपी जनकरिम लाना चाहूँगा कि बाईस तारीक को दिन में बार अबजे करीब में एक रॉबरी हुई थी सरयाम दुकान में फायर करके वीच जार पर लूटे गए थे और ये दो अग्याद बदमाश इसमें राइट मैं आज आज अग्याद बदमाश इसमें चैनल दो बदमाश थे जिनको रुखने का इशारा किया गया इसमें जाओई फायर में एक बदमाश है अधीब जिसके पहर में दो गोरी लगी है तोनों पैरों में ये बदमाश इस पर 9 मकदमे हैं और ये भुब माश था जिसे इन फायर किया था और लूट करी थी इसका साथ ही पकड़े गए हैं और इस पगमाश को जिसको गोरी लगी है इसको होस्पिटल हुई जा गया है